तो इस वीडियो में आप जानेंगे कि Fundamental Analysis क्या होता है। फंडामेंटल एनालिसिस जब भी आप स्टॉक के लिए एनालिसिस करेंगे, स्टॉक को समझने की कोशिश करेंगे, उसको परचेज करना चाहते हैं, क्योंकि आपका ऑब्जेक्टिव क्या है, आपका ऑब्जेक्टिव है कि आइदर मैं यहाँ से आपका जो स्टॉक है वहाँ से मैं डिविडेंड अर्न अर्न करूँ या उसको मैं वहाँ से आपका कैपिटल गेन्स करूँ। यही तो आपका मेन होता है ना कि कंपनी ग्रो करेगा तो उसी हिसाब से आप जब ओनरशिप परचेज करें तो उसका भी ग्रोथ होना चाहिए। और इस वीडियो को आप 1.5x में प्ले करके देख सकते हैं अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा स्लो लग रहा है। तो अभी चलिए समझ लेते हैं कि Fundamental Analysis क्या होता है। फंडामेंटल एनालिसिस होता है कि दो तरीके के एनालिसिस होते हैं, एक होता है fundamental analysis होता है और एक होता है technical analysis. Technical analysis primarily आपका अगर ट्रेडिंग करना चाहते हैं, शॉर्ट टर्म इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, उसके लिए बेटर होता है, क्योंकि आपको वहाँ पे पता चलता है कि वो साइडवेज चल रहा है, वो अप ट्रेंड चल रहा है या डाउन ट्रेंड चल रहा है। मतलब कोई भी जो स्टॉक होता है वो बेसिकली तीन मूवमेंट ही करता है। तो फंडामेंटल एनालिसिस हम वहाँ पे यूज़ करते हैं जहाँ पे हम लॉन्ग टर्म लॉन्ग टर्म हम इन्वेस्ट करना चाहते हैं, लॉन्ग टर्म इन्वेस्ट करना चाहते हैं और उसमें से हम क्या चाहते हैं, कैपिटल और डिविडेंड ग्रोथ। टेक्निकल में क्या होता है, आपका टारगेट होता है कि किस तरीके से यहाँ पे मेरा कैपिटल ग्रोथ मुझे करना है। मेन वहाँ पे होता है कैपिटल ग्रोथ। जो ट्रेडिंग करते हैं they are not much bothered about dividend because dividend वहाँ पे वो क्वांटिफाई नहीं करते हैं। So fundamental analysis is a technique for determining a stock's securities intrinsic value. आपका ऑब्जेक्टिव ये होना चाहिए कि इंट्रिंसिक वैल्यू मुझे निकालना है ताकि मैं सही वैल्यू पे मैं उसको परचेज कर सकूँ और उसको long term investment opportunity. For example, अगर आपके पास एक स्टॉक है, सपोज I T I T C का स्टॉक है या एक्स वाई जेड किसी भी कंपनी का स्टॉक है, तो वो अभी ट्रेड कर रहा है फॉर एग्जांपल दो सौ दो सौ चार रुपये में, ठीक है, पर उसका इंट्रिंसिक वैल्यू मतलब कंपनी को रीड करने के बाद आपको पता चला कि इस कंपनी का फेयर वैल्यू होना चाहिए फॉर एग्जांपल 94 रुपीज़। तो अगर आप दो सौ चार रुपये में खरीदते हैं तो आप क्या ओवर वैल्यूड खरीद रहे हैं या अंडर वैल्यूड खरीद रहे हैं? ऑब्वियसली ओवर वैल्यूड खरीद रहे हैं, वो भी डबल प्राइस में आप खरीद रहे हैं। तो अगर आपको नींबू पर परचेज करना है तो नींबू के आप दस दस गुना दाम ज़्यादा देके खरीदेंगे या नींबू का जो दाम है उसी के हिसाब से खरीदेंगे? तो यहाँ पे भी वही सेम चीज़ हो जाता है। और उसी स्टॉक का प्राइस अगर 85 रुपीज़ में आ जाता है तो आप आपको अगर कैलकुलेशन करने के बाद, फंडामेंटल्स एनालिसिस करने के बाद अगर आपको दिखता है कि 94 is the intrinsic value, अगर वो स्टॉक मार्केट में उसका ट्रेडिंग हो रहा है 85 रुपीज़ में, तो आपको ये परचेज करना चाहिए कि नहीं करना चाहिए? वो आपके लिए वैल्यूएबल होता है या नहीं होता है? डेफिनेटली आपके लिए वैल्यूएबल होता है। आप देखते हैं कि अंडर वैल्यूड है और इसका जो वैल्यू है कंपनी के वैल्यू के हिसाब से, कंपनी के एनालिसिस के हिसाब से इसका दाम आस्ते आस्ते बढ़ेगा। और जब भी इसका प्राइस आस्ते आस्ते बढ़ते, फॉर एग्जांपल सोचिए पाँच सौ रुपये हो जाता है, तब आप देखिए कितना आपका कैपिटल अप्रिसिएशन होता है। फिर आप उसमें उसको सेल भी कर सकते हैं, आपका कैपिटल अप्रिसिएशन होने के बाद उसको आ, सेल कर सकते हैं, या अगर जब कंपनी अगर डिविडेंड देता है तो उससे भी आप फ़ायदा उठा सकते हैं। सो ये बेसिक अंडरस्टैंडिंग है फंडामेंटल एनालिसिस का। फंडामेंटल एनालिसिस के अंदर टेक्निकल एनालिसिस आती है और technical analysis is a part of fundamental analysis, but it is basically technical, जैसे आप समझ पा रहे हैं उसके uh, आपके जो कैलकुलेशंस होते हैं, मूवमेंट, प्राइस मूवमेंट को हम सिंपल मूविंग एवरेज, वो डाउ थ्योरी, ये सब चीज़ को लेके हम आगे बढ़ते हैं। बट फंडामेंटल एनालिसिस में आपको पूरा कंपनी का स्टडी करना पड़ता है, उसका एनुअल रिपोर्ट पढ़ना पड़ता है, कंपनी के फ्यूचर प्लान्स को समझने का कोशिश करनी पड़ती है। बेसिकली आप क्या करते हैं, आप फोरकास्ट करते हैं कि कंपनी कैसा ग्रोथ करेगा। This is accomplished by examining the stocks related economical, financial and all other qualitative and quantitative factors. उसके अंदर आर ओ सी ई आ जाता है, आर ओ ई आ जाता है, सारी चीज़ें आ जाती हैं। फंडामेंटल इंफॉर्मेशन में include companies financial reports, non financial reports. Non financial information यानी कहाँ पे वो ग्रोथ करना चाहते हैं, गवर्नमेंट पॉलिसीज़ क्या है, एक्सपोर्ट मार्केट कैसा पकड़ना चाहते हैं, इंपोर्ट मार्केट कैसा पकड़ना चाहते हैं, उनका कंपनी का प्रोडक्ट कैसा है, मैनेजमेंट कैसा है, बिहेवियर कैसा है, इंडस्ट्री कंपैरिजन कैसा है, मतलब इंडस्ट्री एज अ होल कैसा ग्रो कर रहा है, इकोनॉमी कैसा ग्रो कर रहा है और कोई उसमें वार हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये सारी चीज़ें आपको कंसिडर करके चलना पड़ता है। पर टेक्निकल एनालिसिस में ये सारी चीज़ें जो है आपको कंपेयर नहीं करना, you have don't have to bother because आप शॉर्ट टर्म के लिए घुस रहे हैं, आइदर अप ट्रेंड या अप ट्रेंड, डाउन ट्रेंड या आप साइडवेज में ही मूवमेंट करते हैं। उसी के साथ साथ it is believed that a stocks market price tend to move in the direction of its intrinsic value, क्योंकि आपको समझना पड़ेगा कि कंपनी उसका एक्चुअल वैल्यू डेफिनेटली वो रिटर्न करेगा। आप उसको बाहर से जितना सिंपल सा मैं आपको बता रहा हूँ कि अगर आपने 10 किलो मेकअप लगाया, अंदर जो भी अगर आप बदसूरत है, अगर आप 10 किलो मेकअप भी लगाते हैं तो अंदर से तो बदसूरत ही है ना। उसी तरीके से अगर आप बहुत सुंदर है, उसके ऊपर भी अगर आपके मुंह के ऊपर मतलब धूल धूल मिट्टी जम जाती है, मुँह अगर धोएंगे तो आप सुंदर ही लगोगे ना, तो वही आपका हो जाता है इंट्रिंसिक वैल्यू कि अंदर का माल क्या है, अंदर का माल क्या है। Before investing in a company, a fundamental analyst और a long term value investor frequently calculates its intrinsic value. Intrinsic value calculate करने के बहुत सारे उपाय हैं, यहाँ पे आपको खुद का तरीका इस्तेमाल करना पड़ेगा। Over time fundamentally sound company stock price tends to appreciate. Appreciate का मतलब growth and generating wealth for its investor. जैसे मैंने बताया कि आपका टारगेट होगा either dividend and mostly you will be focusing on capital growth. Apart from fundamental analysis, a second type of analysis is used, that is called technical analysis. Technical analysis is a part of fundamental analysis.